RBI governor ने हाल ही में एक बहुत बड़ा बयान दिया है कि हम जो है अगला financial crisis फेस कर सकते हैं क्रिप्टो करेंसीज की वजह से। ये इतनी बड़ी जो उन्होंने स्टेटमेंट दी है, आज के पूरे सेशन में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने किस वजह से ये सारी चीजें बोली हैं और अगर ये बोला है कि हम इतनी बड़ी समस्या, financial crisis जैसी समस्या अगर फेस करेंगे तो उसका सोल्यूशन भी उन्होंने कुछ दिया होगा, वो क्या सोल्यूशन है और ये क्या प्रॉब्लम है, इन दोनों मुद्दों के साथ आज हम डील करने वाले हैं। तो हेलो एवरीवन, मैं आप सभी का स्वागत करती हूं Adda247 पर। My self Pinky, आप मुझे रोज देखते होंगे, I am sure आप मुझे जानते होंगे। तो शुरू करते हैं आज के टॉपिक के साथ। जैसा कि आप यहां पर मेरे पीछे देख सकते हैं, बहुत सारे न्यूज़पेपर्स ने ये कवर किया है, जो ये इतनी बड़ी स्टेटमेंट हमारे गवर्नर ने, RBI governor ने बोली है कि financial crisis जो अगला हम फेस कर सकते हैं उसका कारण सिर्फ और सिर्फ क्रिप्टो करेंसी होगा, राइट। आगे देखते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा है। देखिए, ये जो स्टेटमेंट उन्होंने दी है, ये एक, एक अभी रिसेंटली एक इंसिडेंट हुआ था उसको मद्देनजर रखते हुए दी है। आपको पता है एफटीएक्स में क्राइसिस आया था। एफटीएक्स आपको पता है एक, एक तरीके का क्या होता है, जहां पर क्रिप्टो करेंसीज की ट्रेडिंग होती है, वो प्लेटफॉर्म होता है। जैसे हमारे इंडिया में जैसे कॉइन डीसीएक्स, ये सब जो प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पर क्रिप्टो करेंसी की लोग जाके ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है, खरीदते बेचते हैं बिटकॉइंस, इथेरियम वगैरह वगैरह को, जो क्रिप्टो करेंसीज हैं, राइट। इसी तरीके से एक प्लेटफॉर्म है एफटीएक्स जिसमें क्राइसिस आ गया था, जो बहुत ज्यादा जिसमें डाउनफॉल देखा गया था, जो एकदम क्रैश कर गया था रातों रात। ये टॉपिक मैंने डिटेल में अपने बर्निंग इशू में ऑलरेडी कवर किया है। अगर आपको इसके बारे में, आप अगर आपको एफटीएक्स क्रैश के बारे में बहुत अच्छे से समझना है तो आप मेरे बर्निंग इश्यूज पर जा सकते हैं। एफटीएक्स क्रैश अगर आप सर्च करेंगे मेरे नाम से, मेरा अलग से प्लेलिस्ट भी है बर्निंग इशू का, वहां पर आपको ये बहुत ही डिटेल में बहुत ही अच्छे से मैंने आपको समझाया है कि क्या कुछ चीजें एग्जैक्टली हुई हैं, पूरी कहानी मैंने आपको वहां पर बताई है, आप उसको रेफर कर सकते हैं। चलिए आगे बात कर लेते हैं, क्योंकि उन्होंने एफटीएक्स को ध्यान में रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए ये स्टेटमेंट दी है और उन्होंने क्लियर क्लियर शब्दों में, अगर मैं उनके शब्द आपको यहां पर पढ़ के बताऊं तो उन्होंने क्लियर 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 शब्दों में कहा है, if cryptos grow, mark my words, the next financial crisis will come. अगर क्रिप्टो इसलिए इसी तरीके से ग्रो हुआ या फिर ग्रो होता रहा, हमने इस पर रेगुलेशंस नहीं लगाए, तो नेक्स्ट financial crisis जो है वो क्रिप्टो करेंसीज की वजह से ही आएगा, क्योंकि क्रिप्टो करेंसीज की हमें पता है कोई अंडरलाइंग वैल्यू नहीं होती, इनका जो भी ट्रेड होता है वो हंड्रेड परसेंट स्पेक्यूलेटिव होता है। ये भी हमारे RBI governor ने ही बोला है, यानी इनका जो भी ट्रेड होता है वो पूरा काल्पनिक होता है, स्पेक्यूलेटिव होता है। इसको ना तो कोई सेंट्रल गवर्नमेंट, ना तो कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस ना किसी भी देश का सेंट्रल सेंट्रल बैंक कोई भी इसको गवर्न नहीं करता है, कोई भी इसको बेसिकली इसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं सेट करता है। तो एक तरीके से ये अपने आप में ही चलती है, इस पे कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है, पूरा ये फ्री मार्केट है। तो जितनी तेजी से इसमें उछाल देखा जाता है उतनी तेजी से इसके जो प्राइजेस हैं वो गिर भी जाते हैं। हम I am sure आप सभी को ये एक सिंपल सा लॉजिक क्रिप्टो करेंसीज के बारे में पता होगा। अगर नहीं पता है तो जैसा कि मैंने आपको बोला, जब मैंने ये क्रैश आपको करवाया था एफटीएक्स क्रैश, तब मैंने आपको क्रिप्टोज के बारे में किस तरीके से ट्रेडिंग होती है, क्या-क्या हमारे यहाँ पर प्लेटफॉर्म्स हैं, राइट, क्या-क्या एग्जाम्पल्स हैं क्रिप्टो करेंसीज के जो हम बेसिकली बहुत मेजॉरिटी में मेजरली यूज करते हैं, उन सब के बारे में मैंने बताया है, राइट। तो वो आप सेशन जो है वो जरूर रेफर करिए, आपको बहुत ज्यादा क्लैरिटी मिलेगी वहां से, राइट। इसके साथ साथ हमारे जो RBI governor हैं उन्होंने ये भी बोला है कि हम जो है स्पेशली उन्होंने सेंट्रल बैंक की बात करी है, RBI की बात करी है कि हम जो है क्रिप्टो करेंसीज को ऑलरेडी रिफ्यूज करते हैं। हालांकि हालांकि मैं आपको याद दिला दूं, बजट में हमने तीस परसेंट टैक्स लगाया था क्रिप्टो करेंसीज पे, अगर आपको याद हो, बट उसका मतलब ये नहीं था कि हमने उसको वैलिड बोल दिया है, हमने उसको ये बोल दिया है कि जी ये वैध है हमारे देश में। नहीं, वो टैक्स इसलिए लगाया था कि कुछ तो सर्टेन अमाउंट की हम रेगुलेशंस क्रिप्टोज पर लगाएं, है ना, जो एकदम फ्रीली ये घूम रहे हैं, किसी पे इसका कोई कंट्रोल नहीं है, कुछ तो रेगुलेशंस यहां पर होने चाहिए। बट फिर भी जो है अभी भी सारे बैंक्स, इनफैक्ट बहुत सारे जो कमर्शियल बैंक्स भी हैं, एचडीएफसी है और बहुत सारे जो कमर्शियल बैंक्स होते हैं, ये भी क्रिप्टोज को नहीं इतना ज्यादा फेवर करते हैं और RBI भी नहीं फेवर करता है। RBI ने सिर्फ अपने लिए ही नहीं कहा है, बल्कि जो बाहर के जो central banks हैं उनको भी ये कहा है कि उनके लिए भी ये कहा है कि क्रिप्टोज को बहुत ज्यादा कोई भी किसी भी देश की सरकार फेवर नहीं कर रही है, लाइक बहुत ज्यादा फेवर नहीं कर रही है। सब लोग अपने कुछ ना कुछ ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस के साथ आने लग रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग भी एक सोल्यूशन के साथ आए हैं और इसी तरीके से जितनी भी बाहर देशों की सरकारें हैं वो भी किसी ना किसी सोल्यूशन के साथ आ रही है। हमारा क्या सोल्यूशन है वो मैं आपको बता देती हूँ, आप सभी को पता होगा। अच्छा, सोल्यूशन जानने से पहले, क्योंकि हम ये financial crisis की बात कर रहे हैं तो मैं financial crisis का मतलब बताती हूँ, फिर लास्ट में जो हमारे RBI governor solution propose किया है उसके बारे में भी हम जिक्र करेंगे, राइट। पहले हम financial crisis को समझ लेते हैं। देखिए, उससे पहले मैं आपको बता दूं, जितनी भी इकोनॉमी की डेफिनेशंस होती हैं कई बार थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है समझना। उसके लिए मैं यहाँ पर कोई कुछ प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, बट मैं जेन्युइनली आपकी हेल्प करना चाहती हूँ। अगर आपको किसी भी इकोनॉमी के कोई भी कंसेप्ट में समझने में दिक्कत आ रही हो, एक साइट है इन्वेस्टोपीडिया करके, यहां पर हर एक डेफिनेशन आपको बहुत ही अच्छे और क्लियर और आसान भाषा में आपको मिलेगी। यहां से financial crisis की डेफिनेशन भी मैंने यहीं से ली है आपको समझाने के लिए, तो आप इसको रेफर कर सकते हो, अगर एक तरीके की डिक्शनरी की तरह आप इसको यूज कर सकते हैं, राइट। Financial crisis आई तो आपको पता है दो हज़ार आठ में आया था, राइट। अब इसको, इसका मतलब क्या होता है? जब मैं बोल रही हूं कि financial crisis आ सकता है, उसका मतलब क्या है, मतलब क्या एग्जैक्टली हो सकता है? तो देखिए, financial crisis हम तब कहते हैं जब हमारे यहां पर जो एसेट होते हैं उनका जो दाम होता है वो बहुत ज्यादा गिर जाता है, ठीक है। When we see steep decline, जब एसेट जैसे फॉर एग्जांपल जमीन के प्राइस हैं, प्रॉपर्टी के प्राइस है, जो एकदम से बहुत ज्यादा गिर जाते हैं। देखिए, किसी भी इकोनॉमी के लिए किसी भी चीज का, किसी भी प्रोडक्ट का, किसी भी एसेट का प्राइस एकदम गिर जाना या फिर एकदम उछल जाना, एकदम उ-, ज्यादा हो जाना, दोनों ही कंडीशंस खराब होते हैं। दोनों ही कंडीशंस इकोनॉमी के लिए अच्छे नहीं होते हैं। इसीलिए एक बैलेंस के लिए हमारी RBI हमेशा कोशिश करती है कि जो महंगाई है, इन्फ्लेशन है, वो एक बैलेंस में रहे, वो एक विंडो में रहे, जो कि 2 से 6% की जो विंडो RBI ने दी हुई है कि जी इतने परसेंट के बीच में रहना चाहिए। अगर 2 से कम हुआ वो भी इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं है, 2% से कम हुआ, 6% से ज्यादा अगर महंगाई बढ़ गई वो भी अच्छी नहीं है। हालांकि अब हाल फिलहाल में हमने अपनी रिटेल इन्फ्लेशन पर काबू पा लिया है, पहले 6.77 था, अभी हम 6% के दायरे में उसको ले आए हैं, जो कि एक अच्छी बात है हमारे लिए, राइट। तो अगर ऐसा कुछ हो जाता है कि अ-, अचानक से जो डिक्लाइन हो जाते हैं, मतलब कम हो जाते हैं दाम, उसको हम financial crisis बोल सकते हैं। मतलब ये कुछ कंडीशंस हैं, अगर ऐसी ये सारी चीजें होने लग जाए तो एक financial crisis आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। दूसरा है कि जितने भी बिजनेसेस हमारे देश में चल रहे हैं या फिर कंज्यूमर्स हैं, उन पे जो कर्ज उन्होंने लिया हुआ है, अगर वो कर्जा जो है वो अगर ना चुका पाए, उन्होंने जहां से भी लोन लिया है वो लोन, मतलब उनका बिजनेस ही नहीं चल रहा है कि वो अपना लोन चुका दे, तो वो कर्जे तले अगर दब, दबते चले जाते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं एक संकेत है कि एक financial crisis हम फ्यूचर में फेस कर सकते हैं। उसके बाद जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, यानी हमारे जो बैंक हैं, अगर उनके पास लिक्विडिटी क्रंच आ जाए, यानी उनके पास अगर पैसों की कमी हो जाए, उनके पास पैसे ही ना हो आगे कंज्यूमर्स को, आगे हम लोगों को लोन देने के लिए, वो भी एक financial crisis की सिचुएशन आ सकती है। उसके बाद अगर बैंक रन हो जाए, मतलब अगर देश में कोई ऐसी आफत पड़ जाए कि लोगों को लगे कि हमारा पैसा जो है वो सेफ नहीं है और सारे, मान लो 10 लोगों ने बैंक में जमा कराया हुआ है पैसा और वो 10 के 10 एक बार में पहुंच जाए अपना पैसा निकलवाने के लिए, उसको कहते हैं बैंक रन। ऐसी सिचुएशन कब होती है? ऐसी सिचुएशन किसी इमरजेंसी के टाइम पर होती है। जैसे कोविड के टाइम पे मैं आपको एग्जांपल देती हूं, जब राशन लोगों का खत्म हो गया था तो सब लोगों ने एकदम से बहुत सारा इकट्ठा कर लिया है ना। ऐसी सिचुएशन अगर बैंकों के साथ आ जाती है कि हमें ऐसा लगता है कि पैसों की दिक्कत कुछ होने वाली है और सब एक साथ पैसा अपना निकलवाने बैंक के पास पहुंच जाए, उसको हम बैंक रन कहते हैं। ऐसे सिचुएशन भी बहुत डिफिकल्ट होती है क्योंकि बैंकों के पास एकदम से सबको देने के लिए पैसा उतना होता ही नहीं है, क्योंकि बैंक क्या करता है, आपका जो डिपॉजिट होता है उसको आगे किसी ना किसी को लोन में दे देता है, राइट, लोन में देता है, उसी से तो इंटरेस्ट कमाता है, बैंकों की यही कमाई है। तो जब बैंक के पास पैसा इतना है ही नहीं कि आप सबको एक बार में वो रीपे कर दे, तो बैंक करेगा कहां से? तो डेफिनेटली financial crisis जैसी सिचुएशन आ सकती है। ठीक है जी, ठीक है। उसके बाद अगर स्टॉक मार्केट में किसी तरह का हमें क्रैश देखने को मिले, वो भी एक दिक्कत है, या फिर financial crisis की तरफ हम बढ़ रहे हैं। उसके साथ साथ अगर हमें सॉवरन डिफॉल्ट, सॉवरन डिफॉल्ट का मतलब है हमारी सरकार ने जो बाहर से लोन लिया हुआ है या फॉर that matter किसी से भी लोन लिया हुआ है, अगर वो ना चुका पाए तो सॉवरन शब्द जहां भी आप पढ़ते हैं उसका मतलब होता है सरकार। ठीक है, अब सरकार से याद रखें कि सरकार ने जो भी लोन लिए हुए थे वो वापस नहीं चुका पा रही है, तो अगेन एक financial crisis जैसे सिचुएशन हम फेस कर सकते हैं। ये कुछ पॉइंट्स हैं, अगर ये ऐसी कुछ चीजें बहुत टाइम तक चलती रहें किसी भी देश में तो वो financial crisis फेस कर सकता है। ठीक है, I hope अभी आपको मतलब समझ आ गया होगा।
अब सोल्यूशन की मैं जो बात कर रही थी उससे पहले मैं एक आंकड़े आपको दिखाना चाहती हूं, ताकि एक्चुअली ये आंकड़े इसलिए दिखा रही हूं क्योंकि हमारे जो RBI governor हैं उन्होंने जो भी अभी स्टेटमेंट्स दिए हैं उनको ये आंकड़े सपोर्ट करते हैं। बेसिकली उन्होंने ही ये आंकड़े बेसिकली बताए हैं कि जी अभी प्रेजेंटली जितनी क्रिप्टो करेंसीज हमारे इक्कीस हजार के आसपास क्रिप्टो करेंसीज हैं हमारे देश में, राइट, और <clears throat> मतलब ओवरऑल मैं क्रिप्टो करेंसीज की बात कर रही हूं, और उनमें से you want imagine सिर्फ एक दो परसेंट ऐसी हैं जो हेल्दी लिक्विडिटी होल्ड करती हैं, मतलब जो थोड़ा अच्छा खासा रिटर्न देती हैं, बाकी कोई अच्छा खासा रिटर्न नहीं देती है। और इमेजिन करो जब इतनी सारी क्रिप्टो करेंसीज है, इतना बड़ा ये मार्केट है, इतना वॉलेटाइल मार्केट है, कोई इस पे कंट्रोल नहीं है, सिर्फ एक दो परसेंट कुछ ऐसे क्रिप्टो करेंसीज हैं, बिटकॉइन वगैरह जो हो गया, जो रिटर्न देती हैं, और अगर मान लो उन्होंने भी रिटर्न देना बंद कर दिया तो ये मार्केट बेसिकली यहां पर ये सिर्फ बताने की कोशिश करी जा रही है कि ये मार्केट कितना वॉलेटाइल है, कितना अनस्टेबल मार्केट है, राइट। और अगर ये ग्रो होता रहा, अगर लोग, अच्छा एक और बहुत बड़ा रीजन और एक बहुत बड़ी बात उन्होंने कही कि क्रिप्टो करेंसी में लोग कर्ज, कर्जा ले लेके पैसा लगा रहे हैं, तो ये एक अपने आप में बड़ी बात है। मान लो आपने किसी चीज के लिए कर्जा लिया है और आपने पैसा लगाया है किसी चीज में, और वो जिस चीज में पैसा लगाया है वो डूब जाए, है ना, तो ये डेफिनेटली ये ये ही तो financial crisis के कंडीशंस है ना, तो financial crisis आएगा ही आएगा अगर इस तरीके से और ऐसी ऐसी वॉलेटाइल चीज में आप कर्जा लेके पैसे लगा रहे हो। ये तो बहुत ही स्टूपिडिटी है कि आप कर्जा लेके ऐसी वॉलेटाइल चीज में पैसे लगा रहे हो। कर्जा लेके आप अगर किसी बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हो या कुछ भी, I understand वो भी वॉलेटाइल होता है, बट ये यहां तो वॉलेटिलिटी हमें सबको पता है, ये तो बहुत ज्यादा एविडेंट है, राइट। चलिए अब बात कर लेते हैं सोल्यूशन की। आप सभी ने CBDC central bank digital currency के बारे में सुना होगा, जो हाल ही में RBI ने, जिसको हम ई रूपी भी बोल रहे हैं, वो लॉन्च किया है। इसी को हमारे RBI governor ने एज अ सोल्यूशन प्रपोज करा है कि जी आप क्रिप्टो करेंसीज में मत इन्वेस्ट करिए क्योंकि ये financial crisis ला सकता है। इसका सोल्यूशन हम आपको देते हैं, हम सीबीडीसी लॉन्च कर रहे हैं तो आप इसका यूटिलाइजेशन शुरू करिए, राइट। सीबीडीसी के बारे में आपको जानना है या फिर ई रूपी के बारे में आपको जानना है तो उसके लिए भी मैंने आपके आपका एक एक प्रॉपर आपका सेशन लिया हुआ है Adda247 ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर ही है, वहां पर आप जाके सर्च कर सकते हैं, ठीक है, वहां पर आप जाके देख सकते हैं, या फिर आप चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी ये लिंक आपको अटैच करवा दूंगी, आप वहां पर भी जाके एक बार उसको क्लिक कर सकते हैं, देख सकते हैं, राइट। तो ये सोल्यूशन प्रपोज किया है जो कि क्रिप्टो करेंसी से अलग है ऑफकोर्स, क्योंकि इसको रेगुलेट कर रहा है RBI, है ना। क्रिप्टो को कोई भी रेगुलेट नहीं कर रहा था, इसको सीधा सीधा हमारा जो सेंट्रल बैंक है वो रेगुलेट कर रहा है, और भी बहुत सारे डिफरेंसेस है, वो उस वीडियो में आपको क्लियर हो जाएगा कैसे सीबीडीसी यूपीआई से अलग है, कैसे क्रिप्टो से अलग है, किस तरीके से फायदे होंगे, किस तरीके से यूज होंगे होगा ये पूरा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको वहां पर मिल जाएंगी। I hope आज का ये जो मैंने पूरा एनालिसिस किया है किस तरीके से financial crisis के बारे में ये स्टेटमेंट उन्होंने बोली और क्या कुछ तथ्य दिए उस चीज को सपोर्ट करने के लिए, ये आपको क्लियर हो गया होगा। जाते जाते मैं आप सभी को रिमाइंड करवाना चाहती हूं कि अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो मैं रोज सुबह सात बजे आपके साथ जुड़ती हूं the bigger picture में Adda247 रेगुलेटरी बॉडीज पर। तो आप अभी के अभी इसको the bigger picture को जाके Adda247 को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रोज सुबह सात बजे आपको नोटिफिकेशन मिले और आप मेरे साथ किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के करंट अफेयर्स कवर करने के लिए रोज सुबह सात बजे मेरे साथ जुड़ सकें। आज के लिए इतना ही, कल मैं फिर कुछ और बर्निंग इश्यूज के साथ आऊंगी। Till then stay tuned, thank you so much.